अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम आपके साथ एक सिंपल और मज़ेदार काबुली चने का रगड़ा बनाने जा रहे हैं, वो भी मेरे स्टाइल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ 250 ग्राम kabuli chana लिया है और उन्हें रात भर भिगो के रखा था। साथ ही हम उसमें दो बड़े आलू ऐड करेंगे, हमने इसे बीच से कट कर लिया है। दो टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून हल्दी ऐड करेंगे और दो कप हम इसमें पानी डालकर इसे हम तीन सीटी तक गला लेंगे प्रेशर कुकर में। रगड़ा बनाने के लिए हम हाफ़ कप इमली का पल्प, दो tablespoon red chilli powder, दो टेबलस्पून शुगर, तीन से चार हरी मिर्चें चॉप्ड, दो से तीन टेबलस्पून हम धनिया पत्ता चॉप लेंगे। प्रेशर कुकर को हमने ओपन किया है। देखिए, हाथों की मदद से हम kabuli chana चेक करते हैं टूट रहा है या नहीं। देखिए, आसानी से kabuli chana टूट रहा है। दूसरा चेक करते हैं, ये भी आसानी से टूट रहा है। यूजुअली kabuli chana तीन सीटी में अच्छे से गल जाता है। साथ ही पोटैटोज़ भी तीन सीटी में अच्छे से गल गए हैं। अब हम पोटैटोज़ को एक अलग बर्तन में निकाल के इन्हें ठंडा करके इसकी स्किन निकाल लेंगे। स्किन निकालने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से। अभी हम इसे मैश कर लेंगे, बहुत ही स्मूथली मैश करेंगे। देखिए हमने इसे अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इसमें काबुली चने का स्टॉक ऐड करेंगे। हमने यहाँ एक कप स्टॉक लिया है। पहले हम हाफ़ कप ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम आधा कप ऐड करेंगे। ये आपके अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा ऐड करें, अगर कम चाहिए तो आप हाफ़ कप ही ऐड करें। देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें मिक्स करने के बाद इमली का पल्प ऐड करेंगे जो हमने हाफ़ कप लिया है। साथ ही दो टेबलस्पून चिली पाउडर, दो टेबलस्पून शुगर, चॉप्ड हरी मिर्चें। ये आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर लें, कम या ज़्यादा। अगर आप तेज़ खाते हैं तो ज़्यादा ऐड करें, कम खाते हैं तो आप कम ऐड करें। साथ ही हम इसमें चॉप्ड हरा धनिया भी ऐड करके इसे हम अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए बहुत ही सिंपल स्टेप्स में हमने रगड़ा बनाया है, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। हमने यहाँ नमक टेस्ट किया था, हमें कम लगा, हमने इसमें हाफ़ टी स्पून ऐड किया है। आप पहले चेक करें और फिर आप आपके अकॉर्डिंग ऐड करें। साथ ही हम उसमें बॉयल हम kabuli chana ऐड करके इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए बहुत ही आसान तरीके से हमने काबुली चने का रगड़ा तैयार किया है। बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही सिंपल स्टेप्स में हमने आपके साथ शेयर की है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे इसका फीडबैक ज़रूर दें। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आते हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमें फॉलो करें। Thanks for watching.